हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि St. Xavier's College Ranchi में यूजी वोकेशनल कोर्सेज के लिए एडमिशन फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि St. Xavier's College Ranchi आखिर कौन-कौन सा वोकेशनल कोर्सेज आपको प्रोवाइड कर रही है, उसके Fee Structure क्या होंगे, साथ में यहाँ पे कैसे आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, किस वेबसाइट के थ्रू आपको फॉर्म अप्लाई करना है। इसके अलावा मैं आप सभी को बताऊंगा कि फॉर्म अप्लाई करने का जो है लास्ट डेट कब तक रहने वाला है। इसके अलावा भी कुछ कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन होंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वो सभी जो है आपको इस वीडियो में डिटेल्स में देखने को मिलेगा। तो जो भी students St. Xavier's College Ranchi में यूजी कोर्सेज के लिए, मतलब कि यूजी वोकेशनल कोर्सेज के लिए इंटरेस्टेड हैं, वो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें ताकि आप सारी चीज़ें अच्छी तरह से समझ पाएँ और जो है जो भी यहाँ पर doubts है, जो भी यहाँ पर क्वेश्चन है आपका वो क्लियर हो जाए, ठीक है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि St. Xavier's College Ranchi में एडमिशन से रिलेटेड इस तरह के इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। और मैं आप सभी को बताता हूँ सबसे पहले कि यूजी वोकेशनल कोर्स में कौन-कौन से कोर्सेज हैं जो कि St. Xavier's College के द्वारा प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। तो इसके लिए आप चाहे तो आप यहाँ पे St. Xavier's College Ranchi के वेबसाइट से प्रोस्पेक्टस भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे प्रोस्पेक्टस में आपको सबसे पहले ही देखने को मिलेगा, यहाँ पे सब्जेक्ट दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन सा स्ट्रीम में कौन सा वोकेशनल कोर्सेज है, ठीक है। तो बीएससी में आपको कंप्यूटर एप्लीकेशन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी देखने को मिलेगा। बीकॉम में आपको international accounts, advertising and marketing, banking and insurance और साथ में office management and secretarial practice का जो है वोकेशनल कोर्स देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर देखा जाए बीए में, तो बीए में है journalism and mass communication, animation and interior design और साथ में इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर, ठीक है। इसके अलावा भी यहाँ पे और भी, अ, वोकेशनल कोर्स है जो आपको यहाँ पे दिखेंगे। बैचलर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन मतलब कि बीबीए, साथ में bachelor in retail management BRM और साथ में है bachelor in financial market operation मतलब कि बीएफएमओ, ठीक है। उसके अलावा भी यहाँ पे और कई तरह के सब्जेक्ट हैं और कई तरह के कोर्सेज हैं, आप यहाँ प्रोस्पेक्टस में डिटेल्स में देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इन कोर्सेज में एडमिशन के लिए क्या एलिजिबिलिटी रहनी चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे बताया गया है कि किसी भी बोर्ड से हो, ठीक है, लेकिन ट्वेल्थ क्लास में है जो कि यहाँ पे परसेंट आपके फिफ्टी परसेंट होने चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे कोई कोई कोर्स के लिए अलग यहाँ पे डिमांड की जा सकती है, या तो सब्जेक्ट की या फिर परसेंटेज की, तो वो अलग रह सकती है। तो ये सभी चीज़ों के लिए आप इस प्रोस्पेक्टस को एक बार ज़रूर देख लें, ठीक है। आप जिस भी कोर्स को, अ, लेने वाले हैं, जिस भी कोर्स में एडमिशन लेने वाले हैं, तो उस कोर्स के बारे में आप यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ लें कि क्या रहने वाला है, क्या होने वाला है, ठीक है, सभी चीज़ें।
उसके बाद यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीड्यूर दिया गया है आपको। सबसे पहले जब आप फॉर्म अप्लाई कर लेंगे, आप फॉर्म अप्लाई करने के बाद यहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट होता है, तो एंट्रेंस टेस्ट आपको देना होगा। उसके बाद वहाँ पे जो आपके मार्क्स आएंगे उसी के मार्क्स के बेसिस पे यहाँ पे मेरिट लिस्ट आपको दिया जाएगा, जो कि आपको कॉलेज या फिर ऑफलाइन भी नोटिस बोर्ड में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। कोई कोई कोर्स में यहाँ पे इंटरव्यू भी होता है तो वो भी आपको देना होगा, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे चलिए आपको बताता हूँ कि कौन कौन से कोर्स में कितने सीट अवेलेबल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ई एल एल मतलब इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर में है सेवेंटी फाइव सीट, ठीक है। उसके बाद बी बी ए में seventy five seat, B C A में वन ट्वेंटी, बी I T में सिक्सटी, बी जे एम सी में सेवेंटी फाइव, बायोटेक्नोलॉजी में सिक्सटी और एनिमेशन एंड इंटीरियर डिज़ाइन में फिफ्टी सीट अवेलेबल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे और भी वोकेशनल सब्जेक्ट्स हैं तो उसके भी यहाँ पे सीट दिए गए हैं, ठीक है। जैसे कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट में फिफ्टी सीट, फैशन टेक्नोलॉजी में फिफ्टी, रिटेल मैनेजमेंट में seventy five, office management and secretarial practice में seventy five, advertising and marketing में सेवेंटी फाइव सीट और बैंकिंग एंड इंश्योरेंस में सेवेंटी फाइव। बाकी यहाँ पे जो है इंटरनेशनल अकाउंट्स और फाइनेंशियल मार्केट ऑपरेशन, इन दोनों में भी सेवेंटी फाइव सीट अवेलेबल है। तो इस तरह से जो है यहाँ पे वोकेशनल कोर्स में इतने सीट अवेलेबल हैं। तो यहाँ और एक चीज़ दिया हुआ है जो कि मैंने आपको बताया नहीं, वहाँ पर दिया हुआ है शिफ्ट वन शिफ्ट टू इस तरह से दिया हुआ है। तो ये जो है यहाँ पे दो क्लासेस होते हैं, मतलब कि सुबह शाम या फिर दोपहर में इस तरह से ऐसे हो सकते हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से सीट कम ज़्यादा हो सकता है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अब उसके बाद चलिए मैं आप सभी को बताता हूँ कि अप्रोक्सीमेट कितने कोर्स फी हो सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं बता दूं कि ये दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो कोर्स फी थोड़े बहुत इंक्रीज़ हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ अपने माइंड में रख के चलिएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी लंबी यहाँ पे लिस्ट बनी हुई है। यहाँ पे बी ए, बी कॉम और बी एस सी के लिए भी है और साथ में वोकेशनल कोर्स के लिए भी है। तो ये सभी जो है आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। और क्योंकि इतना लंबा लिस्ट बना हुआ है तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के ये वेबसाइट ओपन कर लीजिएगा और यहाँ पे सभी जो कोर्स भी है वो देख लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए मैं आप सभी को बताता हूँ कि फॉर्म अप्लाई कहाँ से करना है, ठीक है। तो फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको St. Xavier's College का जो Official Website है आना है। आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ न्यू रजिस्ट्रेशन का, तो इस पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यहाँ पे ये यहाँ पे लॉगिन करने को कहा जाएगा, तो लॉगिन करके जो है अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई कैसे करना है और रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये सभी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, इस वीडियो में अभी नहीं बता रहा हूँ, ठीक है।
उसके बाद चलिए मैं आप सभी को बताता हूँ कि जो यहाँ पे लास्ट डेट क्या होने वाला है फॉर्म अप्लाई करने का। तो यहाँ पे देख सकते हैं चौदह मई से जो है स्टार्ट हो चुका है। और अगर आप अप्लाई करना चाहें तो ऑनलाइन अप्लाई करना होगा आपको, सातों दिन चौबीसों घंटा आप कभी भी किसी भी वक्त कर सकते हैं अप्लाई, ठीक है। और यहाँ पे अगर लास्ट डेट का बात किया जाए तो अभी नहीं बताया गया है, हो सकता है कुछ दिनों के बाद यहाँ पे बता दिया जाए, ठीक है। उसके बाद एंट्रेंस टेस्ट के लिए भी यहाँ पे कोई भी डेट अभी इशू नहीं किया गया है और ना ही एडमिशन से रिलेटेड जो भी यहाँ पे एडमिशन कब स्टार्ट होगा उसके बारे में भी बताया नहीं गया है, ठीक है। अभी बस इतना बताया गया है कि चौदह मई से जो है आप यूजी वोकेशनल कोर्सेज़ के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और फॉर्म अप्लाई करने से पहले मैं आप सभी को सजेस्ट करना चाहूँगा कि यहाँ पे जो प्रोस्पेक्टस दिया हुआ है St. Xavier's College के द्वारा, ठीक है, आप इसको डाउनलोड करके अच्छी तरह से एक बार ज़रूर पढ़ लें, ठीक है। उसके बाद ही अप्लाई करें, नहीं तो आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं पता होगा तो यहाँ पे आप फंस सकते हैं। I think अब सभी कुछ मैंने आप सभी को बता दिया है। इसके अलावा कुछ भी आपको जानना हो इससे रिलेटेड तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।